स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
कुछ खिलाड़ियों के करियर में या फिर आ, किसी क्रिकेट टीम के इतिहास में कुछ तारीखी मैच आते हैं। शायद अगर आप भारतीय क्रिकेट फ़ैन से किसी से भी पूछें तो 2001 कोलकाता टेस्ट मैच की ज़रूर बात करते हैं। 2000 कोलकाता टेस्ट मैच जिसमें भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया और फिर वहाँ से एक ऐसा चक्र चला कि भारत विश्व क्रिकेट में सुपर पावर बन गया। मेरे हाथ में एक किताब है, इस पर चेहरा आप पहचानते हैं किसका है और इस पर एक अक्षर लिखा है 281 एंड बियॉन्ड 281 और वो एक ऐसा माइलस्टोन बन गया था उस वक्त, मील का पत्थर बन गया था, बच्चा बच्चा जानता है। लेकिन न सिर्फ़ VVS Laxman उस उस दो सौ इक्यासी के नायक मेरे साथ हैं, बल्कि एक और नायक उसी टेस्ट मैच के। तो हमने सोचा कि देखिए क्रिकेट तो पेयर्स में कहते हैं ना, you hunt in pairs, VVS की किताब है, तो ऐसा कैसा हो कि कोलकाता टेस्ट मैच की बात और हरभजन सिंह ना हो। Harbhajan Singh, VVS Laxman, आज जहाँ भारतीय क्रिकेट टीम खड़ी है, सौरव गांगुली इतने मशहूर कप्तान बने, वो आप दोनों को बहुत श्रेय जाता है। उस टेस्ट मैच के बाद ही सब कुछ पलटा है।
देखिए, मैं ये नहीं कहूँगा कि उस टेस्ट मैच के बाद सब कुछ पलटा है, क्योंकि उसके पहले भी काफ़ी ऐसे ऐतिहासिक टूर्नामेंट्स भारतीय टीम जीता है। क्योंकि मुझे अभी भी याद है 1983 जब कपिल पाजी वर्ल्ड कप जीते थे, उससे मुझे इंस्पिरेशन मिला है कि मुझे भी क्रिकेट खेलना है और भारत, भारतीय टीम में शामिल होना है और मैचेस जिताना है। लेकिन जो सिचुएशन में हम थे, फॉलो ऑन करने के बाद 274 रन्स बिहाइंड थे, उसके बाद दिग्गज ऑस्ट्रेलियन टीम के खिलाफ, क्योंकि 16 कंसेक्यूटिव 16 कंसेक्यूटिव विन्स जीतने के बाद स्टीव स्मिथ, स्टीव वॉ ने बताया कि वो उनका फाइनल फ्रंटियर है और उनके पास बल्लेबाज थे जो मैच जिता सकते थे, गेंदबाज तो लाजवाब थे। और उस सिचुएशन से निकलकर हमने जिस तरह मैच जीता है, तो इसी वजह से वो यादगार मैच हो गया और वो यादगार सीरीज़ भी है, क्योंकि हम कोलकाता के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन चेन्नई का टेस्ट मैच भी एक रोमांचक टेस्ट मैच था, वो सीरीज़ एक रोमांचक टेस्ट सीरीज़ था और काफ़ी कुछ।
आपके साथ बैठे तो हैं जो बैट ऐसे हिला कर आ रहे थे।
जी हाँ, वो दो <laughs> अभी भी याद है वो दोरल, और इतना प्रेशर में भज्जी को मैं कभी देखा नहीं था। लेकिन वो सीरीज से एक चीज़ जो हम सीखे हैं कि संघर्ष करना है, फाइट करना है, आखिरी रन तक या आखिरी विकेट जाने तक हार नहीं मानेंगे, और वो मानसिकता में बदलाव ज़रूर हमने देखा है भारतीय टीम में और भारतीय खिलाड़ियों में।
अच्छा, वैसे भज्जू, इस किताब में आपका बड़ा जिक्र है, वो होगा भी। एक तो कोलकाता टेस्ट मैच, आपको तो हैरानी तो नहीं हुई होगी कि इस किताब का नाम 281 से शुरू होता है?
नहीं, हैरानी इसमें कोई हैरानी वाली बात ही नहीं है, क्योंकि मैं और खुश होता अगर इस किताब का शुरू होता तीन सौ इक्यासी, क्योंकि अगर टाइम होता तो लक्ष्मण उतने भी बना देता, क्योंकि इसने आउट तो होना नहीं था उस दिन। और जिस अंदाज से लक्ष्मण ने और Rahul Dravid ने उस मैच में बैटिंग की थी, वो अपने आप में, मतलब मैं टीम में था वही बड़ी बात थी, और उस जीत का कुछ मैं हिस्सा बन पाया, मतलब जो मेरा काम था मैंने वो किया। तो कहीं ना कहीं आ, मुझे लगता है कि वो जो नींव होती है ना किसी चीज़ की, वो इन्होंने रखी। वो जीत की जो आशा थी वो Laxman ने और Rahul Dravid ने जिस अंदाज से बैटिंग करके दिखाई, उन्होंने दिखाया कि कि जो इम्पॉसिबल शब्द है ना, वो होता नहीं है। एवरीथिंग इज़ पॉसिबल अगर आप डिटर्मिन्ड रहो, कुछ भी करना चाहते हो, कुछ अचीव करना चाहते हो, अगर उसके पाने की आपकी भूख है ना, तो जैसे इन्होंने बात की कि संघर्ष, कि हम लड़ेंगे, तो वो अनबिलीवेबल, मतलब ऐसा मैंने कभी देखा ही नहीं, इतनी देर किसी को बैटिंग करते, एक दिन कोई विकेट ही ना गिरे, और उसके दिन अगले दिन भी जब विकेट तब गिर रहे हैं जब हम उल्टा सीधा अब तेज़ रन बनाने की कोशिश में, अगर नहीं तो अगले दिन भी बैटिंग करनी होती। मुझे नहीं लगता था कि ऑस्ट्रेलिया के पास ऐसा कोई गेंदबाज था जो इनको आउट कर पाता। ये 300 भी हो सकते थे, 400 भी हो सकते थे। और ये सीरीज़ हम सिचुएशन की Laxman ने बात करी, मुझे लगता है कि सिचुएशन जो थी उससे पहले भी भारतीय क्रिकेट में आई हैं, जैसे कपिल पाजी की बात की 83 की, बट ये स्पेशल इसलिए था मुझे लगता है कि ये दौर जो था ना, ये मैच फिक्सिंग के बाद आया था। बहुत से लोग मैच फिक्सिंग के बाद क्रिकेट देखना भूल गए थे, क्रिकेट के ऊपर यकीन करना भूल गए थे। एक ऐसी सीरीज़ होना बहुत ज़रूरी था जिसमें इतना ज़्यादा रोमांच हो, इतनी बड़ी टीम को हराया जाए कि लोगों को वापस खींचना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि ये गेम ऐसी है, अगर लोग देखेंगे नहीं, उसको प्यार नहीं करेंगे तो विश्वास जो था ना वो उड़ गया था। ये सीरीज़ ने हमें बतौर खिलाड़ी तो यकीन ये दिलाया कि हम कहीं भी जाके जीत सकते हैं, किसी भी बड़ी टीम को हरा सकते हैं। दूसरा, हमारे सारे फैंस को ये दिखाया कि अगर हम सच्चे दिल जान से क्रिकेट खेलते हैं ना, तो हम पूरे भारतवासियों को इकट्ठा दोबारा कर सकते हैं जो कि क्रिकेट आके देखते हैं। और क्रिकेट खेलने वालों से ना देखने वाले उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
सही बात है, और देखने वाले या उस वक्त कमेंट्री भी बड़ी चलती थी, मतलब पूरे दिन में हम लोगों ने तो छोड़ ही दिया था कि कुछ चांस नहीं, दो घंटे बाद पता किया तो जी इतने रन हो गए, आउट नहीं हुए, चार घंटे बाद फिर पता किया तो इतने हो गए, उसके बाद हुआ। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात है कि कहते हैं कि जिंदगी में एक मुकम्मल टेस्ट मैच होता है जिसमें सब कुछ हो। VVS Laxman ने अगर 281 बनाए थे या Rahul Dravid के रन थे, अगर हरभजन सिंह ने आखिरी दिन विकेटें ना ली होती, इंडिया ना जीता होता, तो हो सकता है वो पारी इतनी यादगार ना होती। वही आपके लिए, आपने विकेटें ली होती, VVS Laxman के रन ना होते, तो शायद आपको भी वो टेस्ट मैच याद ना रहता। शायद इस टेस्ट मैच में जो जो भारत ने चाहा, जो फैंस ने चाहा, आप लोगों ने चाहा, वो होता रहा।
जी हाँ, देखिए मेरा मानना है कि क्रिकेट जो है एक टीम गेम है। सिर्फ एक दो खिलाड़ी के परफॉर्मेंस से आप मैच नहीं जीत सकते, सीरीज़ नहीं जीत सकते। और भज्जी पहले इनिंग में हैट्रिक भी लिए, दूसरे इनिंग में भज्जी भी विकेट लिए और सचिन भी आकर सही समय में तीन महत्वपूर्ण विकेट लिए। और योगदान देखिए सिर्फ बॉलर्स का ही नहीं था। मुझे अभी भी याद है हेमंग बदानी ने एक क्या शानदार सब्सटीट्यूट फील्डर के ऐसा आकर बैकवर्ड शॉर्ट लेग में एक शानदार मुश्किल कैच कैच भी पकड़े। देखिए सभी का योगदान था। आशीष नेहरा, नन्नू, सरनदीप सिंह और हेमंग बदानी, सब सब्सटीट्यूट्स, उनका भी योगदान था। लेकिन एक चीज़ जो मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ विक्रांत, वो है कि ये स्कोर का या भज्जी का प्रदर्शन का महत्व उतना नहीं होता था अगर हम वो मैच नहीं जीतते थे। उतना बातचीत इस सीरीज़ के बारे में नहीं होता था अगर वो श्रृंखला हम नहीं जीतते थे। तो जीतना बहुत ज़रूरी है और मेरा हमेशा यही मानना है कि जो भी परफॉर्मेंस आप करें, अगर वो परफॉर्मेंस के बदौलत, वो योगदान के बदौलत अगर टीम जीतता है तो आपको जो संतुष्टि मिलती है ना, उससे आप, आ, किसी भी चीज़ का तुलना नहीं कर सकते। तो वो सेटिस्फैक्शन हमें मिला था।
और किताब के ज़रिए मुझे पता चला कि ये तो शायद उस टेस्ट मैच के लिए फिट भी नहीं हो रहे थे, वो कुछ करिश्मा हुआ और ये फिट हो गए। बड़ी चीज़ है ना भाग्य में क्या विडंबना है कि कहाँ शायद ये टेस्ट मैच खेलते नहीं, कैसे एकदम फिट हो गए और फिर क्या क्या हो गया।
देखिए वीवीएस ना बहुत स्पेशल आदमी है। हम इसको मतलब मैंने very very special और मैं तो इनको मतलब मैं कभी साईं जी के मैंने दर्शन नहीं किए बट कोई अगर सही जो मैंने देखा जो पाक नेक इंसान होता है ना वो वीवीएस हैं।
वीवीएस मतलब very very special
ये आज यहाँ बैठे मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ, इनको भी पता ड्रेसिंग रूम में भी मैं इनको बहुत बार साईं जी बोलता था, क्योंकि मैंने नहीं अभी कभी इनके मुँह से भी अपशब्द या कोई ऐसी लैंग्वेज सुनी हो जो शायद मैं अक्सर बोल जाता हूँ। तो मतलब ये दर्शाता है कि ऐसे बंदों ने ना बड़े बड़े काम करने ही होते हैं। और वो उस दिन मुझे पहले ही याद आए, वो अगर मैं वापस जाऊँ तो इनकी बैक ख़राब थी, चल नहीं पा रहे थे, नेट में बैटिंग नहीं हो रही थी, और अगर वीवीएस नहीं खेलते तो फिर ये सब हम बातें नहीं कर रहे होते आज। और वो जो जीत जीत का क्या महत्व और वो जो क्राउड को पुल दोबारा करना मैच देखने के, ये सब चीज़ें नहीं होती।
Sourav Ganguly की कप्तानी।
वीवीएस होते, वीवीएस थे तो ये सब चीज़ें हुई हैं। और इनके ऊपर ऑफ कोर्स जैसे ये भगवान में बहुत बिलीव करते हैं, ये साईं बाबा की कृपा थी कि कोई ऐसी एक पावर थी जो चाहती थी कि वीवीएस ये मैच खेलें, और उसका जो है वो श्रेय साईं बाबा ने इनको दिया कि तू खेल, बाकी सब काम ना भगवान करेगा, और ये करते चले।
सेकेंड इनिंग में फॉलो ऑन के बाद नंबर तीन पर भेजा जाना।
बिल्कुल। देखिए पहले तो श्रेय मैं देना चाहूँगा एंड्रू लीपर्स का, क्योंकि जिस हालत में मैंने उनके रूम में गया था, वो मेरा बैक अपर बॉडी जो है ना एक तरफ हो गया था, पूरा लेफ्ट साइड हो गया था, उसको लिस्ट बोलते हैं, और लोअर बॉडी एकदम सीधा था।
हमारे यहाँ पे ना वैसे वो अगर रोड पे चलते हैं ना तो बहुत सी बसें भी ऐसी होती, चलती सीधी हैं बट चलती ऐसी आ रही है, तो अगर गाड़ी चला रहे हैं भाई थोड़ा दूर से चल।
वै, वैसे हालत था। <laughs> वैसे हालत था। और मैं एंड्रू के रूम में जाने का मैं बोला एंड्रू थोड़ा स्टिफ है, लेकिन मुझे यकीन है कि तीन दिन में मैं मैच खेलने के लिए तैयार हो जाऊंगा। तो एंड्रू ने बोला अच्छा यकीन है, एक बार खुद को देख लेना मिरर में। और मिरर की तरफ जब देखा मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि इस हालत में मैं था, और पहली बार हुआ है मुझे, और मैं रोना शुरू कर दिया। और जिस मेहनत और कमिटमेंट के साथ एंड्रू लीपर्स ने मेरे बैक के ऊपर जो भी रिहैब करने का था, जो भी ट्रीटमेंट मुझे दिया, इसी वजह से वो मैच खेल खेल गया। और एक और बात जो है मज़ेदार भी बात ये है कि ऑस्ट्रेलिया टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का निर्णय लिए, क्योंकि फील्डिंग में भी ज़रूर थोड़ा मुश्किल हो रहा था, लेकिन समय मिला मुझे। डेढ़ दिन वो लोग बैटिंग करे तो समय मिला कि बैक और खुलते गया, क्योंकि हार्ड रॉक था। बजी बिल्कुल सही कह रहे थे कि चल चल भी नहीं पा रहा था, लेकिन उस हालत से, उस हालत से निकल कर अगर आप 200 रन से अधिक बनाते हैं और मैच विनिंग बारी होता है तो उसका मतलब है कि भगवान का दुआ अगर नहीं होता तो वो बिल्कुल मुश्किल होता।
और और शायद आप दोनों उस टीम का हिस्सा थे जिसे कहते हैं कि golden period of Indian cricket. अब उसके बाद भी भारत वर्ल्ड कप जीता और भी जीतेगा, टीम आपकी मजबूत होती जाएगी। तिरासी ना होता तो शायद ये ना होता, ये ना होता तो आज ना होता। उस टीम, उस ड्रेसिंग रूम का हिस्सा होने का क्या मतलब होता था, क्योंकि बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ी थे उसमें।
नहीं, ये तो बात देखिए बड़ी बड़ी बात है कि उस टीम में खेलने का मेरे जैसे बंदे को मौका मिला। मैं अपने आप में समझता हूँ कि मेरी ज़िंदगी का ना जो एक सपना था कि मैं अपने हीरोज़ के साथ खेलूँ। मोहम्मद अजहरूद्दीन से लेके मैं बात करता हूँ कि Sachin Tendulkar, VVS Laxman, with all these greats, you know, Anil भाई की बात करूँ, Rahul Dravid, तो मतलब अगर ये सीनियर्स हमारे साथ साथ नहीं होते ना तो मेरा शायद करियर पाँच छः साल पहले ख़त्म हो जाता और मैं शायद सौ टेस्ट मैच नहीं खेल पाता। क्योंकि हम देखते थे ये कैसे तैयारी करते हैं, ये किस तरीके को अपने आप में तैयार करते हैं मैच के लिए, series by series, you know, इनकी और हंगर कैसे बढ़ती है। So lot of credit I would give to all these seniors, because ये नहीं होते तो शायद मैं भी ऐसी इतनी लंबी क्रिकेट नहीं खेल पाता। और ये जो दौर की आप बात कर रहे हो ना, ये होने ज़रूरी हैं। कुछ कुछ जो मोमेंट्स हैं ना, आपको अपलिफ्ट करते हैं गेम के लिए भी और आपके खुद के परफॉर्मेंस के लिए भी। तो जैसा वो 2001 कप जो जो सीरीज़ था, वो मेरे गेम को, मेरे कॉन्फिडेंस को उसने इतना अपलिफ्ट कर दिया और सडनली टीम को इतना बूस्ट मिला कि अगर हम ये सिचुएशंस में से मैच जीत सकते हैं, सीरीज़ जीत सकते हैं, अगर ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम को हरा सकते हैं तो फिर हम कुछ भी जीत सकते हैं।
इस किताब में एक बड़ा दिलचस्प किस्सा है, शायद बज्जू आप भी उससे आइडेंटिफाई कर पाएँ। VVS Laxman ने भारत के लिए टेस्ट मैच खेलना शुरू किया 1996 में। उन्नीस सौ सत्तानवे मतलब तकरीबन एक साल बाद जब टीम वेस्ट इंडीज जा रही थी, इनके पास काइनेटिक होंडा था। आज आप सोच सकते हैं, ये किताब में मैंने पढ़ा है, इनके पास काइनेटिक होंडा था और इनका फिटनेस टेस्ट होना था उससे दो दिन पहले काइनेटिक होंडा स्लिप हो गया, इनको चोट लग गई। आज तक मदीपा जो कि कोच थे, जिन्होंने इनका फिटनेस टेस्ट लिया, उनको नहीं पता, इनको मदीपा को पता ही नहीं चला कि इनको चोट कहाँ लगी हुई है। वो बड़ा दिलचस्प किस्सा है वो।
जी हाँ, देखिए 1996 में मेरा डेब्यू हुआ, लेकिन इतने मैचेस खेलने के लिए बाहर जा रहे थे, कभी कार चलाने का मौका भी नहीं मिला। 1997 <clears throat> ये जो आप इंसिडेंट बता रहे थे, साउथ अफ्रीका में फ्रैक्चर हुआ था मेरा हाथ, वापस आया था मैं। उसके बाद वेस्ट इंडीज़ में मेरा चयन हुआ बतौर ओपनर, और संडे जो है मद्दीपा ने मुझे फिटनेस टेस्ट के लिए बुलाया था दिल्ली, और शनिवार शनिवार की बात है, दोपहर में मैं और मेरा प्रिय मित्र राजेश, हम दोनों काइनेटिक मेरे काइनेटिक होंडा में जा रहे थे प्रैक्टिस करने के लिए। तो गाड़ी जो है टायर का पंक्चर हुआ और गाड़ी जो है एक तरफ गिर गया था और पूरा गाड़ी का वेट जो है ना मेरे बाएं वाले घुटने में गिर गया था। तो एकदम स्वेलिंग आ गया था, स्वेलिंग आ गया और मैं डॉक्टर के पास गया और मेरे फादर ने tablets the, heavy tablets, you know pain killer. और संडे मॉर्निंग कैसे तो भी मैं फ़्लाइट पकड़ कर आया था मैं दिल्ली नेहरू नेहरू स्टेडियम में मेरा फिटनेस टेस्ट हो रहा था। तो 10 मिनट बैटिंग ज़रूर करा मैं और बैटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं था क्योंकि एकदम रिकवर हो गया था, फ्रैक्चर ठीक हो गया था। लेकिन उसके बाद मद्दीपा ने ना <laughs> 20 तो 30 मिनट जो है ना मेरे को फील्डिंग <laughs> फील्डिंग प्रैक्टिस दे रहे थे और टेस्ट कर रहे थे हाथ का, लेकिन पता नहीं मुझे <laughs> क्यों इतना भगा रहे थे और ये कभी नहीं भूल सकता। और देखिए यो यो टेस्ट, बिल्कुल <laughs> यो यो टेस्ट मतलब हंड्रेड परसेंट फेल होता था मैं।
शुक्र है यो यो टेस्ट नहीं था उसका।
लेकिन देखिए इतना पेन किलर्स लेने के बाद मैं जब आया था, मेरे फादर के जहन में ये था कि क्या ये पास हो सकता है या नहीं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग हुआ था। लेकिन साउथ अफ्रीका टेस्ट, आखिरी टेस्ट और वनडे सीरीज़ में चेंज होने के बावजूद चोट के कारण मैंने मिस किया। तो मुझे वेस्ट इंडीज़ सीरीज़ मिस नहीं करना था क्योंकि पांच टेस्ट थे, उसके बाद वनडे थे, एक बड़ा टूर था और मैं एस्टैब्लिश भी नहीं हुआ था इंडियन टीम में। तो आप यही कोशिश करते हैं कि जितना भी चोट हो वो चोट को सहने का क्षमता है मेरे पास, क्या यह है या नहीं, मेरे फादर को यकीन नहीं था। लेकिन जब फिटनेस टेस्ट पास होने के बाद, मद्दीपा को अभी भी पता नहीं है कि
आज पता लग जाएगा।
बता दिया
<laughs> तो वो स्वेलिंग हुआ था। वापस जाने के बाद जिस तरह अभी भी मुझे याद है वो जिस तरह मेरे फादर ने जो तरीके से मुझे पकड़ा और हक दिए, क्योंकि फादर को यकीन नहीं था कि मैं ये फिटनेस टेस्ट पास हो सकता हूँ मैं। और वो दिन मेरे फादर ने बोला कि you got the mindset and the toughness to endure the pain, क्योंकि जब आप अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलते हैं और स्पोर्ट्स खेलते हैं, क्योंकि चोट तो होता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वो चोट, वो इंजरी को किस तरह हैंडल किया जा सकता है और वो पेन को हैंडल करना और एंड्योर करना बहुत ज़रूरी है। तो वो या, यादगार किस्सा है। उसके बाद कभी भी टू व्हीलर में मैं गया है नहीं, चलाना तो छोड़ दीजिए, बैठा भी नहीं मैं टू व्हीलर में।
आज नहीं, आजकल क्रिकेटर ठीक है फिर।
पर गिरा कैसे यार? You are so tall.
वो पंक्चर हो गया, नहीं नहीं पंक्चर हो गया तो you are driving not at you know 60 और 70, टायर बस करा एक एक तरफ पूरा गिर गया।
टायर बर्स्ट कर गया होगा ना। तो आजकल के क्रिकेटर ने उन्होंने सबक लिया हुआ है, वो तो अंडर 19 से ही गाड़ियों में घूमते हैं, किसी के पास कहाँ।
कार प्लीज़ फोर व्हीलर में ही जाइए, क्योंकि आपका गलती भी नहीं है, लेकिन आप you know injury हो सकता है, एक्सीडेंट आपकी गलती के बावजूद भी, बिना गलती के भी एक्सीडेंट हो सकता है। लेकिन फोर व्हीलर और सही अच्छा फोर व्हीलर जो सेफ है, एयर पैड से, एयर बैग से, वो प्लीज़ आप चलाइए, खासकर अगर आप क्रिकेटर हो, क्योंकि देखिए एक भी मैच आप इंजरी के कारण मिस होते हैं, आपको पता नहीं कि कौन वो मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं और आपको फिर मौका नहीं मिलेगा। हर एक मैच बहुत इंपॉर्टेंट है।
सही बात है, ऐसा रोहित शर्मा के साथ हुआ था, उसका मतलब एक्सीडेंट तो नहीं हुआ बट एंकल ट्विस्ट हुआ ग्राउंड पे ही, बट उसके बाद जो उसका डेब्यू होना था, मेरे ख्याल पाँच साल बाद उसका टेस्ट डेब्यू हुआ।
हाँ, एंकल ट्विस्ट हुआ था। जी हाँ,
तो फ़र्क तो बहुत पड़ता है। ऑब्वियसली मैं चाहूँगा नहीं कि किसी भी प्लेयर, क्रिकेटर नहीं, कोई भी प्लेयर किसी का एक्सीडेंट हो और वो खेलने से रुक जाए।
सही बात है। छियानवे में आपने खेलना शुरू किया वीवीएस, लेकिन कहीं ना कहीं वो 2001 तक आपकी जगह टीम में पक्की नहीं थी, बैटिंग ऑर्डर पक्का नहीं था, वो यो यो टेस्ट नहीं था, लेकिन यो यो की तरह आप ऊपर नीचे होते रहते थे। वो दौर कैसा था आपके लिए?
बहुत मुश्किल दौर था, लेकिन काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला है, क्योंकि 1996 से 2000 तक एस्टेब्लिश हुआ नहीं और मेरे जहन में, दिमाग में ये था कि जब तक मैं शतक नहीं बनाऊंगा मैं एस्टेब्लिश नहीं होऊंगा इस टीम में। तो पहला शतक जो है ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में बनाया था 2000 में, लेकिन अर्धशतक ज़रूर बनाया, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं इस टीम में एस्टेब्लिश हुआ हूँ। मैं शतक बनाने के बाद भी अगले टेस्ट मैच में खराब प्रदर्शन होने के बाद ड्रॉप हुआ था मैं, और जब एक निर्णय मैं ज़रूर लिया कि मैं अभी ओपन नहीं करूँगा, क्योंकि दो या तीन फेलियर्स के बाद मैं ड्रॉप हो जाता था और मुझे लोग बोलते थे और सेलेक्टर्स बोलते थे कि मैं नॉन रेगुलर ओपनर हूँ, क्योंकि मैं हमेशा मिडिल ऑर्डर में खेलता था। लेकिन देखिए, आप जब टीम गेम खेलते हैं, जो पोजीशन आपका मनपसंद पोजीशन है, आपको मौका हमेशा उस पोजीशन में नहीं मिलता है। तो कौन सा भी रोल आपको टीम निभाने के लिए देता है, वो तैयार होना है। और यही चुनौती के ऐसा मैंने कोशिश की ओपनिंग, लेकिन वो नॉन रेगुलर शब्द ना मुझे आ, पसंद नहीं था। तो इसी वजह से एक मुश्किल निर्णय था, क्योंकि एस्टैब्लिश मिडिल ऑर्डर था, आपके पास राहुल थे, सचिन थे, उसके बाद आजू भाई थे और सौरव थे। तो मुझे ये लगा भी नहीं कि मैं वापस इंडियन टीम में आ सकता हूँ या नहीं आ सकता हूँ। लेकिन आ, मुझे कंसिस्टेंटली इंडियन टीम में जब भी आऊँगा कंसिस्टेंटली खेलना चाह रहा था मैं, और वो जब भी हो सकता है जब मैं कंसिस्टेंटली रन्स बना सकता हूँ। और मुझे विश्वास था कि जिस तरह मैं डोमेस्टिक क्रिकेट में मिडिल ऑर्डर में जाकर रन्स बनाता था, उसी तरह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी अगर मिडिल ऑर्डर में मेरे को मौका मिलता है तो मैं भी कंसिस्टेंटली रन्स बना सकता हूँ। क्योंकि एक ही लक्ष्य था, एक ही सपना था कि भारतीय टीम के लिए खेलूँ और मैचेस जिताऊँ। तो वो एक मुश्किल दौर ज़रूर था, लेकिन मेरा एक मानना है विक्रांत की कोई भी चुनौती, कोई भी मुश्किल का सामना अगर आप करेंगे तो उससे आप सीख सकते हैं। और वो काफ़ी कुछ मैंने सीखा है, क्योंकि पहले चार साल हर एक खिलाड़ी के करियर में होता है कि जब आप इंडियन टीम में खेलते हैं ना, आप लोगों का एक्सपेक्टेशंस फुलफिल करने के लिए खेलते हैं, और बहुत जल्दी आपको पता हो जाना चाहिए कि सभी लोगों का एक्सपेक्टेशंस आप फुलफिल नहीं कर सकते। और अगर आप खुद के एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करने के लिए तैयारी करते हैं और आपके एक्सपेक्टेशंस और टीम का एक्सपेक्टेशन अगर मिलता है तो सही है। तो आप जो चीज़ आपके कंट्रोल के पीछे है, बाहर है, उसके बारे में आप बिल्कुल नहीं सोच सकते।
वो आपके हाथ में लेकिन एक, लेकिन देखिए मार्च की सीरीज हुई, उसके बाद आप जिम्बाब्वे गए और फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका गए जब आप सितंबर अक्टूबर में, और नवंबर में वहाँ पर टेस्ट सीरीज थी।
ये सीख मैंने ज़रूर सीखा है।
तो तीन चार महीने में ऐसा क्या हो गया कि ब्लूमफंटीन में आपके पास दूसरा सलामी बल्लेबाज नहीं था, Rahul Dravid ने ओपन की, उनको करवाई गई, फिर सौरव गांगुली ने कहा कि मैं कप्तान हूँ, मैं ओपन करता हूँ, कि मेरी टीम में अगर कोई ओपन नहीं करना चाहता है तो मैं ओपन करूँगा। पोर्ट एलिजाबेथ में आपको कहा गया कि ओपन करें, आपने मना कर दिया कि मुझे ड्रॉप कर दो।
जी हाँ, पोर्ट एलिजाबेथ में नहीं, जब वापस मेरा टीम में चयन हुआ था 2000 की बात है, बांग्लादेश में वन ऑफ टेस्ट मैच, बांग्लादेश का इनॉग्रल टेस्ट मैच खेलने के लिए हम गए थे ढाका। उधर भी जिस फॉर्म से मैं आ रहा था, सौरव चाहते थे कि मैं प्लेइंग इलेवन में खेलूं क्योंकि पांच गेंदबाजों के साथ खेलने वाले थे। उधर भी मैं साफ मना कर दिया था कि सौरव अगर मैं खेलूँगा तो मिडिल ऑर्डर में खेलूँगा, ओपनिंग नहीं करूँगा। और सौरव ज़रूर मेरा बात समझ पाए, लेकिन पोर्ट एलिजाबेथ में राहुल ओपन कर रहे थे, वीरू शानदार शतक बनाया ऑन डेब्यू ब्लूमफॉन्टेन में। तो जब मिडिल ऑर्डर में जब पोर्ट एलिजाबेथ गए थे तो राहुल वाइस कैप्टन थे और राहुल ने बताया कि मेरे को ओपन नहीं करना है। तो अभी सौरव और जॉन राइट के पास सामने एक समस्या आ गए थे, आ गया था कि क्या सही पोजीशन है लक्ष्मण के लिए। तो जॉन और सौरव आए पोर्ट एलिजाबेथ के प्रैक्टिस सेशन में, नेट सेशन में के समय में आ, आकर बोले कि Laxman we want you to open. और मैंने साफ मना कर दिया कि दादा ड्रॉप कर दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन मैंने आपको पहले ही बोला, लास्ट ईयर ही बोला कि मैं अभी और ओपन नहीं करना करूँगा, क्योंकि देखिए एक निर्णय जब लिया और वो एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन था, वो डिसीजन से ही मैं I will stick to the decision.
ड्रॉप कर दो मुझे,
और सौरव और जॉन ज़रूर थोड़ा निराश थे और नाराज़ थे, और दादा थोड़ा इमोशनल भी हो गए थे, और दादा बोला अगर तू ओपन नहीं करेगा तो मैं ओपन करूँगा।
तो दादा ने किया नहीं ओपन।
और मैं बोला दादा तेरे को ओपन करना है तू कर।
दादा ने तीन दिन लगातार बोला था, मैं उस दौरे पे था, दादा ने कहा मैं वनडे में ओपन करता हूँ, मैं करूंगा, फिर अगले दिन का मैं करूंगा, फिर अगले दिन का मैं ही करूंगा। लेकिन जब आपकी बैटिंग आई थी शायद दूसरे दिन, वहां पे प्रेस बॉक्स और मीडिया बॉक्स जो आपका पेविलियन था उसमें सिर्फ एक पतली सी वो जगह थी, तो सब ऐसे देख रहे थे। शिव सुंदर दास पहले उतरे कि दूसरा सलामी बल्लेबाज दीप दास गुप्ता उतरे। दादा ने ओपन नहीं किया था वहां पे। लेकिन वो टेस्ट मैच बड़ा विवाद भी रहा, वो माइक डेनिस एपिसोड हो गया, फिर आप पर भी चार्जेस लगे थे, सचिन को उन्होंने बॉल टैंपरिंग के लिए कह दिया, सहवाग को बैन कर दिया। क्या मुझे तो थोड़ा ऐसा महसूस होता था कि टीम शायद बिखर रही है उस दौरे पर, लेकिन शायद उस इंसिडेंट में टीम को इकट्ठा कर दिया।
टीम बिखर नहीं रही थी हाँ। क्योंकि ये नहीं, मुझे लगता नहीं है कि टीम में कोई ऐसा था कि कोई बिखर रहा हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इकट्ठे थे और एक दूसरे की म्यूचुअल रिस्पेक्ट बहुत थी इस टीम में।
या हार रही थी।
और बाद की टीमों में मैं खेला हूँ, मैं उनके बारे में कह नहीं सकता हूँ कि वो म्यूचुअल रिस्पेक्ट थी या नहीं प्लेयर्स के, बट जब तक ये हमारे सीनियर खिलाड़ी अराउंड थे ना, तो एक दूसरे में बहुत ज़्यादा म्यूचुअल रिस्पेक्ट थी और कोई भी खिलाड़ी एक दूसरे को उल्टा सीधा नहीं बोलता था, ना पीठ पीछे ना सामने। तो ऐसा तो कोई नहीं था। बट वो जो दौर हुआ था, वो इंसिडेंट हुआ था, मैं उसका बताता हूँ कि मैंने बॉलिंग की, शॉन पॉलक बैट पैड खेले हैं और शॉर्ट लेग पे कैच हुआ है।
दास दास को।
एस एस दास ने कैच पकड़ा। हमने अपील की है, वो अपील के चक्कर में पाँच लोग बैन हो गए।
<laughs> ओवर अपीलिंग
ओवर अपीलिंग तो वो दास मुझे आके पूछते, यार मैंने क्या किया? <laughs> मैंने कहा, यार तूने तो ठीक है, मैंने क्या किया? तो हम लोग को आधे लोगों को यही नहीं पता था कि अपील किस चीज़ की है। अगर बैट पैड लगा है तो उसकी अपील तो करेंगे ही। और सचिन ऑब्वियसली उसके ऊपर लगाया गया था कि बॉल जो है वो थोड़ा टेम्परिंग कर रहे हैं। वो बॉल की एक्चुअली सीम साफ़ कर रहे थे क्योंकि वहाँ पे घास थी विकेट में और जब बॉल पिच होती है ना घास वाली विकेट में तो हमेशा सीम में बॉल
घास पर।
और बरसात भी हो रही थी, मुझे याद है।
बिल्कुल तो थोड़ा सा वो फंस जाता है, थोड़ा बॉल में ना ग्रास फंस जाता है, उसको साफ़ कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं वो शायद उन्होंने समझ नहीं पाए और छः सात प्लेयरों को इकट्ठे ही बैन कर दिया। हमें समझ नहीं आया हम प्लेयर कहाँ से आगे अगले मैच के लिए लेके आए कि ये सारे बैन हो जाएँगे तो जॉन राइट थोड़ी आके बैटिंग करेंगे अब इंडिया के लिए।
नहीं, लेकिन आप आप आपकी किताब में वो किस्सा नहीं है क्योंकि आप ऑब्वियसली उस वक्त प्रैक्टिस कर रहे थे। जब टीम पोर्ट एलिजाबेथ से सेंचुरियन आई और लास्ट दिन तक नहीं पता था कि टेस्ट मैच ऑफिशियल होगा नहीं होगा, तो आप लोगों का जो पहला प्रैक्टिस सेशन था सेंचुरियन में, वो प्रैक्टिस ग्राउंड में आप लोग प्रैक्टिस कर रहे थे, तो उस ज़माने में प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी, आठ दस मीडिया के लोग, सौरभ मिल गए और बातचीत शुरू हो गई। तो स्टीव वॉ ने तब बोला था, आपको याद होगा, कि what Sachin did was not in the spirit of the game. तो एक जर्नलिस्ट ने सौरभ को कहा कि दादा Steve Waugh is saying what Sachin did was not in the spirit of the game. दादा ने कहा शट अप, सब चुप कर गए। बट वो दादा ने जर्नलिस्ट को नहीं बोला था, उनका कोट था, that was a reply to Steve Waugh that he should shut up.
देखिए ए, ए, एक चीज़ जो दादा आ, के बारे में मैं बोलना चाहूँगा 2001 सीरीज़ के पहले भी आ, जो मैंने किताब में भी लिखी कि चेन्नई में हमारा कैंप था और स्टीव वॉ जैसा अक्सर स्टीव वॉ करते थे कोई भी टूर से शुरू होने से पहले वो मेंटल गेम्स खेलते थे और लोग समझते थे कि स्टीव वॉ बहुत मेंटली टफ है विपक्षी टीम के ऊपर दबाव बनाना चाह रहे थे। लेकिन पहली बार एक भारतीय कैप्टन ने दादा ने रिटेलिएट किया in the open through media. तो
टॉस वाला क्या था?
टॉस वाला ये आप दादा से ही पूछ सकते हैं कि क्या?
नहीं, दादा कहते मैं वक्त पे था, दादा ये कहते मैं वक्त पे था।
जी हाँ देखिए लेकिन ये दादा की खूबी थी।
कि टॉस में लेट जाते थे,
<laughs> दादा से मुझे ले,
देखो कलकत्ता में ना वक्त जो है वो दादा के हिसाब से चलता है, जब सौरव गांगुली चलेंगे तब वक्त चलेगा।
रुक जाता है।
लेकिन लेकिन देखिए जो एटीट्यूड और जो जज्बा दादा में था ना वो इन्फेक्शियस था। और ये बहुत ज़रूरी होना होता है कि आपके कैप्टन किस तरह का एग्जाम्पल सेट करते हैं। तो वो जो स्टेटमेंट स्टीव वॉ के खिलाफ या रिटेलिएट कर रहे थे इससे साफ नज़र आ गया टीम के अंदर कि we are no less than the Australian team. ज़रूर मैं मानता हूँ कि वो ऑस्ट्रेलियन टीम एक दिग्गज टीम थी, कंसेक्यूटिव मैचेस जीत रहे थे, हर एक देश में जाकर मैचेस जीत रहे थे, लेकिन हम एक युवा टीम था। ट्रांजिशन जैसे बज्जू ने बताया कि वो एक मुश्किल दौर था भारतीय क्रिकेट के लिए, क्रिकेट टीम के लिए नहीं, भारतीय क्रिकेट के लिए। लेकिन जो एग्रेशन सौरव में नज़र आया और जो एग्जाम्पल सौरव ने सेट किया वो इन्फेक्शियस होता है हर एक खिलाड़ी के ऊपर।
दोनों के फेवरेट कप्तान थे सौरभ, आप आप दोनों के करियर में?
जी हाँ।
मेरे तो फेवरेट कैप्टन थे और इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि लीडरशिप जब पता होता है जब टीम एक चुनौती वाली सिचुएशन से गुजर रहा है, एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है, और वो 2000 का जो दौर था ना, बहुत मुश्किल दौर था, और जो विश्वास सौरव ने युवा खिलाड़ियों के ऊपर जताया वो मैं मुझे पता है। हरभजन ये शेयर कर सकता हूँ कि मैं कैप्टन था बोर्ड प्रेजेंस 11 का, आ, हम लोग जो है नागपुर में मैच खेल रहे थे और आ, अनिल कुंबले चोटिल थे, तो स्पिन गेंदबाज, तेज़ गेंदबाज तो है हमारे पास, लेकिन स्पिन गेंदबाज किसको किसका चयन होना है वो अब तक थोड़ा डाउट था। तो जिस तरह भज्जी ने गेंदबाजी की तो लंच टाइम में सौरव से बात हुआ मेरा और मैं हैरान था क्योंकि भज्जी जिस तरह वापसी करे और जो अतिरिक्त उछाल प्राप्त कर रहे थे और तेज़ रफ्तार से उनका बॉल घूम रहा था, ये देखकर काफ़ी प्रभावित हुआ था। और लंच टाइम में मुझे याद है सौरव पूछा कौन अच्छा गेंदबाजी कर रहे हैं, और मैं उन्हें बोला दादा हरभजन का बॉल ना अच्छा निकल रहा है। तो सौरव ने बताया कि लक्ष्मण अभी भज्जी को और बॉलिंग नहीं कराना है और लंच एक्सपोज नहीं करना है ऑस्ट्रेलियन टीम के सामने, और लंच से टी तक मैंने भज्जी को बॉलिंग नहीं दिया।
एक्सपोज नहीं करना।
मुझे लगा मैं ड्रॉप हो गया।
<laughs> भज्जी भज्जी निराश थे और और चंदू बोर्डे सर जो हमारे चेयरमैन ऑफ सिलेक्शन कमेटी थे, उन्होंने भी आकर टीम में बोला why you didn't give bowling to Harbhajan. तो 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 मैंने मैंने बोला कि सौरव ने बताया और ये गेम प्लान है सौरव का, और चंदू बोर्डे सर भी वो रेस्पेक्ट करे, और इमीडिएटली जो है भज्जी का चयन हुआ था।
आपने कहा पत्ता ही कट गया।
और उसके बाद history is there for everyone to see, जो जिस तरह वो श्रृंखला ने भज्जी का करियर ही बदल दिया था। और ये जो विश्वास है ना सौरव सिर्फ भज्जी के ऊपर ही नहीं, मैंने देखा जहीर खान के ऊपर, वीरेंद्र सहवाग, युवराज सिंह, उसके बाद कैफ, इरफान पठान, ये लोग सब जो है ना सौरव के अंडर ही खेले थे। और ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हर एक खिलाड़ी के ऊपर अगर आप विश्वास जताएंगे और भरोसा जता दिखाएंगे तो वो खिलाड़ी जो है कैप्टन के लिए खेलता है, वो खिलाड़ी जो है टीम के लिए खेलता है।
सही बात है, लेकिन आप तो सौरभ से नाराज भी हो गए थे वर्ल्ड कप 2003 में जब आपको नहीं चुना गया था।
जी हाँ, बिल्कुल नाराज़ हुआ था और सौरव ने भी बताया था कि क्या कारण था और क्या, देखिए जब आप कैप्टन हैं तो आप टीम के बारे में सोचते हैं और डिसीजंस लेते हैं। कभी-कभी उस डिसीजन से जो है खिलाड़ी नाखुश होते हैं, लेकिन बतौर कैप्टन आपके दिमाग में यही रहता है कि क्या टीम के लिए फ़ायदा है, तो वो पर्सनल एजेंडा या पर्सनल कोई था नहीं, लेकिन ज़रूर दुख, मैं तो क्रिकेट छोड़ने वाला था, ये बुक में भी लिखा है मैं, क्योंकि वो सबसे लोएस्ट पॉइंट मेरे करियर में था, क्योंकि ये ये अच्छा बात था कि वो पाँच महीने थे वर्ल्ड कप होने के बाद और अगला जो अंतर्राष्ट्रीय सीरीज़ होने वाला था पाँच महीने थे।
दुख तो हुआ था वर्ल्ड कप।
दो महीना जो है मैं यूएस में मेरे बचपन के साथियों के साथ बिताने के लिए गया था, जो क्रिकेट से कोई ताल्लुक नहीं उनका, डॉक्टर से, इंजीनियर से, लेकिन एक महीने के बाद कुछ मिस कर रहा था वो क्या मिस कर रहा था? Hitting the cricket ball, cricket ground में जाना, सुबह प्रैक्टिस करना, मैचेस खेलना, वो जो लगाव था, वो जो पैशन था, वो मिस कर रहा था। तो उसके बाद मेरे जहन में ये था कि मैं क्रिकेट इसलिए नहीं खेल रहा हूँ कि मुझे वर्ल्ड कप खेलना है, क्रिकेट इसलिए खेल रहा हूँ क्योंकि मुझे क्रिकेट से लगाव है और प्यार है, और मुझे मौका मिल रहा है भारतीय टीम, जो कितने कम खिलाड़ियों को मिलता है इंडिया में, भारतीय टीम को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो एक पर्सपेक्टिव मेरे जहन में और दिमाग में वापस आ गया और फिर मेहनत करते हुए वापस इंडियन टीम के लिए खेला। और 2003-4 का जो सीज़न था सबसे इफ़ेक्टिव और इम्पोर्टेंट सीज़न था, जहाँ पे काफ़ी सफल हुआ था मैं, मैचेस, टेस्ट मैचेस हो या वनडे मैचेस हो, लेकिन नाराज़ ज़रूर था और नाखुश था और गुस्से में भी था मैं।
आपकी उनसे बातचीत बंद हुई?
और आज भी है।
<laughs> ये ये चाबी मास्टर है ये।
ये ये ठीक है। नहीं नहीं ठीक है। किताब में
नहीं, बहुत बड़ी मोमेंट होती है। देखिए किसी भी प्लेयर के लिए वर्ल्ड कप खेलना, आई कैन अंडरस्टैंड कि उस सिचुएशन में प्लेयर कुछ भी कर सकता है। इसलिए मैं कहा लक्ष् वो तो लक्ष्मण थे कि साऊ नेक आदमी की कुछ कर, कोई दबंग आदमी होता तो वो शायद झगड़ा ही कर जाता। तो ये तो लक्ष्मण की एक वो है कि उसको इस स्पिरिट में लिया कि नहीं टीम कम्स फर्स्ट और ऐसे वाली सोच, नहीं तो कोई दबंग आदमी तो पहले कहता वाई नॉट मी. <laughs> तो
बट तीन चार उसके बाद आया पाँच छः सात। एक ऐसा दौर जिसमें ग्रेग चैपल आए। और शायद आपको भी इल्म होगा दोनों को। उन्होंने कहा था six cancers of Indian cricket जिसमें आप दोनों का नाम भी शरीक था। नहीं आपका भी था शायद। मेरा ख्याल था। हाँ हाँ।
जिस बंदे ने लक्ष्मण को गलत बोल दिया ना उसको तो उसी दिन यहाँ से भगाना चाहिए था।
नहीं बोला था। सिक्स में आप थे। वो वो वक्त तो बहुत गंदा होगा आपके ड्रेसिंग रूम के लिए।
वो वक्त ऐसा था कि हम चाहते थे कि किसी तरीके से ये वक्त ना निकल जाए, भाग के निकल जाए, क्योंकि उसने ना नाक में दम कर दिया था प्लेयरों के, और इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा उसने कर दी थी प्लेयर्स को आपस में, वो फूट करो और राज करो वाली नीति थी ना जो, वो उसने अपनाई कि यंग लड़के आ रहे हैं, यंग को सीनियर्स के खिलाफ, सीनियर को यंग के खिलाफ, मतलब उसने फूट करो राजनीति वाली वो पूरी काम कर लिया था। तो कहीं ना कहीं वो ऑनेस्टी नहीं थी टीम में, इतनी ज़्यादा वो हो गई थी कि यार मैं किसके सामने क्या बात कर सकता हूँ। जिस चीज़ को मेहनत करके हमने बड़ा किया था कि यार एक दूसरे से इतना लगाव, एक दूसरे से इतना यकीन, इतना प्यार कि अगर इन्होंने मुझे कोई बात बोल दी तो वो यार पक्का हुई होगी, चाहे वो नहीं भी हुई, मेरा इतना यकीन था। पर वो दौर ऐसा आ गया था कि शायद मैं लक्ष्मण से भी बात करने से कतराऊँ कि ये शायद बात कहीं इधर उधर ना चले जाए।
और उसका नुकसान हुआ टीम को खिलाड़ियों को नुकसान हुआ
बहुत नुकसान हुआ। देखिए
जी हाँ बिल्कुल।
सबको नुकसान हुआ।
और देखिए बतौर टीम टीम सफल भी हुआ, अच्छा प्रदर्शन भी हो रहा था, टेस्ट मैचेस हो या वनडे में तो लगातार चेस करते हुए जीत रहे थे मैचेस और श्रृंखला भी जीत रहे थे। लेकिन मैं मेरे किताब में भी लिखा था कि मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन था। देखिए एज बैट्समैन छोटे जब मेरे फादर के अलमारी के ऊपर उनका फ़ोटो था, उनका जो स्टैंड में इतना ब्यूटीफुल बैलेंस स्टैंड था।
और आप ही की तरह ऑन साइड अच्छा खेलते भी थे
जी हाँ all round I mean great player no doubt about that. उसके बाद दो बार उनसे बातचीत भी हुआ था, एक बार ढाका में जब हम खेलने गए 1998 में, और एक बार ऑस्ट्रेलिया में 99 2000 के श्रृंखला के तरफ, और इतना मज़ा जो बातचीत उनसे करा, समय का पता ही नहीं चला, इतना नॉलेज बैटिंग के बारे में था, इतना आइडिया बैटिंग के बारे में था। तो काफ़ी जब आप उम्मीद जताते हैं और कोई आप आप उनको चाहते हैं और वो आकर आप एकदम अलग रूप देखते हैं उनका, तो एकदम निराश होते हैं आप। आपके जो एक फेवरेट प्लेयर, एक फेवरेट पर्सन आकर अलग तरीके से बर्ताव करते हैं तो आप ज़रूर निराश होते हैं। और मैंने किताब में भी लिखा, जो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस है ना, उससे साफ जाहिर होता है कि उनके पास नॉलेज ज़रूर है, लेकिन मैन मैनेजमेंट स्किल्स, और मेरा मानना है कि अगर आप अंतर्राष्ट्रीय टीम का कोच है तो टेक्निक से ज़्यादा मैन मैनेजमेंट, हर एक खिलाड़ी को किस तरह आप मैनेज करते हैं, हर एक खिलाड़ी को किस तरह उनका बेस्ट निकालते हैं उस खिलाड़ी से, और प्रिपरेशन के ऊपर जोर देते हैं, और टीम इकट्ठा होना बहुत ज़रूरी है। और ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ग्रेग चैपल की कमज़ोरी रही है, क्योंकि आप एक एग्जाम्पल उदाहरण देता हूँ, जो जोबर्ग का टेस्ट मैच जो हम जीते थे, मैं ओवरनाइट बैट्समैन था और तीस रन पे खेल रहा था, और एक एक इम्पॉर्टेंट फेस था वो टेस्ट टेस्ट मैच का, और ये तीसरा दिन बैटिंग करने से पहले सो सुबह में मैं बस के लिए मुझे लगा कि और समय है, लेकिन बस मेरे सामने ही निकल गया छोड़ गए, और मैं और श्रीशांत दोनों को छोड़ गए।
और आपको छोड़ गए।
वो बस नहीं, श्रीशांत नहीं कर रहा था, लेकिन श्रीशांत मेरे साथ था।
और दोनों बैटिंग कर रहे थे।
मैं ओवरनाइट बैट्समैन, चार विकेट गिर चुके थे और बहुत इंपॉर्टेंट फेज था। हमें मैच जीतना भी था क्योंकि श्रीशांत का ज़बरदस्त गेंदबाजी की वजह से एक मजबूत स्थिति में थे हम। और जोबर्ग का सुबह का ऑफिस आवर्स ट्रैफिक, और मैं और श्रीशांत जाकर येलो कैब में बैठ के ग्राउंड पहुँचे, ट्रैफिक के थ्रू जाकर ग्राउंड पहुँचे। उसके बाद जो ग्राउंड का गेट कीपर है वो हमें अंदर जाने के लिए परमिशन ही नहीं दे रहा, नहीं दे रहा था, क्योंकि एक्रीडेशन कार्ड जो है मेरे पास नहीं था। तो उनसे बातचीत कर कर ऑलमोस्ट भीख मांग रहा था, भाई छोड़ दो, मैं ओवरनाइट बैट्समैन हूँ, मैं VVS Laxman हूँ, मुझे जाकर मुझे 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 जाकर बैटिंग करना है।
ये क्लब के मैचों में तो सुना है, टेस्ट मैच में भी हो
और मैंने बोला कि आप हमारे लाइजन ऑफिसर को तो बुलाइए। तो लाइजन ऑफिसर जो हमारे लोकल मैनेजर है वो आकर देन उन्होंने बताया कि ये VVS Laxman है, श्रीशांत है, इनको आप अंदर अलाउ कीजिए।
वो आए,
उसके बाद अंदर जाने का काफ़ी गुस्से में था मैं। और आप कैसा एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर के साथ ऐसा कर सकते हैं, खासकर देखिए सिचुएशन ऑफ द मैच सोचिए, और एक कोच का जिम्मेदारी है कि बेस्ट माइंडसेट के साथ एक बल्लेबाज बल्लेबाजी करने के लिए उतरना चाहेंगे, जब भी तो प्रदर्शन अच्छा होगा।
ऐसा नहीं कर सकते।
तो ये वो एक उदाहरण है, एक उदाहरण है उनका मैन मैनेजमेंट जो खराब था उसका उदाहरण है।
दो और किस्से जो आपकी किताब में प्रोमिनेंट है, एक है मंकी गेट, जिसमें जब हरभजन पर तीन टेस्ट मैच का बैन लगा, हियरिंग रात के तीन बजे तक चली और सुबह आप वो खिलाड़ी थे जिसने कहा था कि हमें कैनबरा छोड़िए, हमें भारत वापस जाना चाहिए। आपने कहा था दौरा हमें खत्म कर देना चाहिए,
जी हाँ, देखिए सुबह जब मीटिंग हुआ था सभी खिलाड़ी को इकट्ठा करे थे क्योंकि सब लोग नाखुश थे, सिर्फ भज्जी का ही नहीं, जिस तरह एम्पायरिंग डिसीजंस भी हुआ था, क्योंकि देखिए वो मैच हमें हारना नहीं था, मेलबर्न में आ रहे थे और वो मैच में ख़राब एम्पायरिंग के कारण हम वो मैच आ रहे और मैं यकीन के साथ वो बोल सकता हूँ, और एकदम ऐसे डिसीजंस जो साफ नज़र आ रहे थे रिप्ले में कि ये नॉट आउट है, लेकिन ऐसा लगा कि बहुत ख़राब एम्पायरिंग, बेंसन और बकनर थे एम्पायर। और अगले दिन मैच होने के बाद, वो हियरिंग होने के बाद अगले दिन जब सब प्लेयर्स मिले थे हमारे टीम रूम में, तो मेरा मानना था कि ये इंटेंशनल हुआ है और हम वापस जाएंगे, और हर एक खिलाड़ी अपना अपना ओपिनियन दिए। लेकिन अच्छी अच्छी बात यह है कि खुशकिस्मती की ये है कि अनिल कुंबले जो एक लीडर थे और कैप्टन थे, सही निर्णय उन्होंने लिया, और जिस तरह बीसीसीआई ने भी वो एंटायर इश्यू को हैंडल किया, क्योंकि देखिए अगर आप टूर कैंसिल कर कर आते थे तो वो सही निर्णय नहीं होता। In hindsight I was wrong, but उस समय इमोशनल और भावुक हो गए तो थोड़ा गुस्से में भी थे।
पर आपने बड़ी मजबूती दिखाई उस वक्त।
नहीं, मेरे पास देखिए यही एक ऑप्शन था कि जो टीम कर रही है, बिल्कुल कि आ, मैं जब हेयरिंग में बैठा हुआ था तो मेरे साथ सचिन थे, और शायद जब वो इंसिडेंट हुआ जो मेरे में और साइमन में बातचीत हुई, तो शायद सबसे क्लोज जो थे वो सचिन थे, और बाकी के लोग ना बहुत दूर से गुजर रहे थे, जिन्होंने बाद में आके गवाहियाँ बन गए कि मैं माइकल क्लार्क की बात करूँ, गिलक्रिस्ट की बात करूँ या मैथ्यू हेडन की बात करूँ।
या आप टूट सकते हो या फिर आप
तो आज ये हमारे दोस्त ज़रूर बन गए क्योंकि यहाँ आईपीएल में आके खेलते हैं, हमारे साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करते हैं, हमारे यहाँ पे आके जो अपना काम तामझाम जमाया हुआ है इन्होंने। बट उन दिनों इन्होंने मतलब बिना सुने कुछ भी कि अपने एक प्लेयर को सपोर्ट करने के लिए झूठी गवाही दे दी, क्योंकि किसी ने नहीं सुना था। मेरे बीच जो बात हुई सिर्फ और सिर्फ एंड्रू साइमंड और मुझे ही पता होगी, वो सचिन सबसे पास थे, अगर कुछ सुना होगा तो उनको सुना होगा।
और सचिन पास में
और बाकी जो बातें हुई अंदर वो तो फिर मैं आपको बता ही नहीं सकता हूँ कि वो वन साइडेड केस चला कि हमारी बात सुनी नहीं गई, कि वन साइडेड बात हुई, हमारी बात तो सुनी नहीं गई, पूरी ऑस्ट्रेलिया की बात सुनी गई, और सडनली मुझे तीन मैच का बैन कर दिया गया।
किसी दिन पूरी बातचीत करते हैं
और जैसे अंपायरिंग का ही इन्होंने उस मैच में एंड्रू साइमंड इतने लाइन से बाहर थे, पैर उठा हुआ था।
हाँ,
अगले दिन वहाँ पे सिडनी हेरल्ड में फ़ोटो आई है उनकी, स्टंप हुए हैं, इतना पैर बाहर था, फ़ोटो भी ऐसे छपी है बाहर है, बट स्टीव बकनर ने वो उनको नॉट आउट दे दिया।
और उसी तरह से, और एक down the leg side catch भी तो था
तो बिल्कुल
काफ़ी काफ़ी डिसीजन, काफ़ी
रिकी पॉन्टिंग का शायद,
रिकी पॉन्टिंग ने खुद कैच पकड़ के खुद ही आउट दे दिया था।
डिसीजन
नहीं वो कैच शायद क्लार्क ने पकड़ा था और और रिकी पॉन्टिंग ने स्लिप पे थे तो उनको कह दिया था आखिरी
क्लार्क ने सौरव का पकड़ा था या
तो बिल्कुल काफ़ी ऐसे चीज़ें हुई थी जो उससे मतलब ऐसा लगता था कि ये ना सब मिलजुल के हो रहा है और शायद ऐसा चाहते नहीं है कि इंडियन टीम ना वहाँ पे फाइट भी कर सके।
दिन।
तो कहीं ना तो कहीं ना कहीं ये देखिए, वो जब मैंने कहता हूँ कुछ कुछ मैच होते हैं जो टीम को जोड़ते हैं, ये वो मैच हुआ, इसने ना टीम को इकट्ठा जोड़ दिया कि नहीं हम नहीं खेलेंगे, हम खेलेंगे तो इकट्ठे खेलेंगे, नहीं खेलेंगे तो वापस जाएंगे।
लेकिन ये
मतलब इसका मतलब ये नहीं था कि हम उनकी खेल से उससे परेशान हैं, हम था कि पूरा सिनारियो जो है ना वो गलत है। आप फेयर क्रिकेट खेलो, उसमें आप जीतते हो तो जीत जाओ। पर्थ में आप देखिए, मतलब जो उनकी फेवरेट ग्राउंड है, फास्ट ट्रैक, जो उसके बारे में लिखा गया कि will beat India there in three days and whatsoever, उल्टा हुआ क्योंकि हम सब इतने इकट्ठे हो गए, इतने डिटर्मिनेंट हो गए ना, चाहे वो मैच में नहीं खेल रहा था, बट I felt कि हर मैच का वो रन मैं बना रहा था, हर मैच, हर जो बॉलर का जो विकेट है ना वो मेरे खाते में जा रहा है। मैं इतना ज़्यादा इन्वॉल्व था उस गेम में। क्यों? क्योंकि मेरे जो अंदर दस बारह खिलाड़ी, ग्यारह खिलाड़ी खेल रहे थे ना, मैं था कि ये मैं खेल रहा हूँ और हम सब इतने इकट्ठे थे। और वो मेरे लिए शायद पहला एक ऐसा मैच होगा जो बिना मैं खेले हुए मैं कह सकता हूँ कि proudly yes, being a Indian I won that game for India.
ये यही मैं बोलने वाला था, यही मैं बोलने वाला था कि वो पर्थ गेम हम लोग सब जो है बज्जी के लिए खेल रहे थे और इसी वजह से जब बज्जी वो मैच जीतने के बाद फ्लैग लेकर आए थे विकेट में, हम लोग सब ने बज्जी को उठाया, तो वो फीलिंग जो बज्जी बात कर रहे थे ना, वो बॉन्डिंग, वो फीलिंग, वो ज़बरदस्त था।
लेकिन वही शायद आपकी ड्रेसिंग रूम की ताकत भी थी इस दौरान, आपके ड्रेसिंग रूम की ताकत भी यही थी।
बिल्कुल।
अच्छा, आखिरी सवाल, उस वक्त जब आपने रिटायरमेंट ली, आ, मुझे याद है आपने मुझसे भी बात की थी और सबको था कि आप ये दो टेस्ट मैच खेलेंगे, क्योंकि एडिलेड टेस्ट मैच आप जनवरी में खेले और ये शायद सीरीज सितंबर में थी, अगस्त में थी, और आप प्रैक्टिस भी कर रहे थे। ऐसा अचानक क्या हुआ कि जब आप पाँच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाते हो, ये कहने की बजाय कि this will be my last series, आपने कहा कि बस खत्म, मैं नहीं खेलूंगा। वो धोनी से कुछ आपकी अनबन हुई थी, कुछ फोन को लेकर कुछ हुआ था?
नहीं नहीं नहीं, पहले धोनी के बारे में बात करूंगा। तो जिस दिन मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया था उस दिन सभी खिलाड़ी जिसके साथ मैंने खेला है और जो मेरे कोचेस थे, पत्रकार आप ही ऐसा, जो मेरे वेल विशर्स थे, फ्रेंड्स थे, सबको मैंने कॉल किया और सबको बताया कि I am going to announce my retirement this afternoon, so thank you very much for you know supporting me and being my well wisher. तो uh, शाम में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में गया था तो एक पत्रकार पूछे थे क्या आप आपके फ्रेंड्स के साथ, आपके कोलीग्स के साथ बात करें और इन्फॉर्म करें। मैंने बोला बिल्कुल, सभी को मैंने कॉल किया और इन्फॉर्म किया और पूछे वही सवाल, अगला सवाल उनका ये था कि क्या आप धोनी को इन्फॉर्म करें, और मैंने बोला I call Dhoni but his phone was not reachable. और मैं मैंने मस्ती में, क्योंकि मुझे पता है कि एक बार अमिताभ बच्चन जी ने ट्वीट किया था कि it's very difficult to reach Dhoni, तो मैंने मस्ती में बोला कि we all know how difficult it is to reach Dhoni. अब वो जो मस्ती में मैंने बोला, मजाक में जो मैंने बोला, वो शब्द को और वो स्टेटमेंट को आउट ऑफ प्रोपोर्शन लेके ब्लो कर दे के कंट्रोवर्सी हो गया था कि धोनी के वजह से निराश और नाराज़ होके Laxman जो है रिटायरमेंट अनाउंस करे। बिल्कुल ऐसा नहीं था, क्योंकि देखिए दो हज़ार नौ दस में मैंने सभी खिलाड़ियों को बोल दिया था और मेरे फैमिली को बोला था कि मेरा अल्टीमेट ड्रीम जो है ना, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराना है और 2011-12 सीरीज़ उधर जीत कर क्योंकि मुझे यकीन था कि जो हमारा टीम था ना, वो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा सकता है। इतना ताकत उस टीम में था, इतना क्षमता उस टीम में था। लेकिन वो सीरीज़ हम चार शून्य से आ रहे थे, उसके पहले जो है हम इंग्लैंड के खिलाफ चार शून्य से इंग्लैंड में आ रहे थे और वही इंग्लैंड और वही ऑस्ट्रेलिया जो है 2012-13 में इंडिया आकर खेलने वाले थे। तो मैं हमेशा मेरे करियर में ना गर्व के साथ मैंने खेला है और जिस श्रृंखला में और जिस टीम के खिलाफ मैंने खराब प्रदर्शन किया है, अगले श्रृंखला के लिए इंतज़ार कर रहा था और तैयारी करता था और उन वो सीरीज़ में अच्छा प्रदर्शन कर रहा था। इसी वजह से वो डाउट था मेरे दिमाग में कि क्या सही वक्त है संन्यास लेने के लिए। तो मेरा मानना था कि वो सही वक्त है और ये पर्सनल डिसीजन होता है, बच्चों को भी पता है, क्योंकि देखिए जो रिटायरमेंट लेता है बहुत मुश्किल सवाल है, बहुत मुश्किल निर्णय है और आपको यकीन होना चाहिए कि क्या ये सही समय है। और मुझे यकीन था कि ये सही समय है, क्योंकि मैं अगर और दो तीन साल खेलता था तो मैं वो कंटिन्यू करता था, लेकिन मुझे ये था कि 2011 में रिटायर होना है, एक और साल मैं इसलिए खेल रहा हूँ क्योंकि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, अगर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का दौरा नहीं होता था, वो लोग इंडिया नहीं आ रहे थे तो, तो मैं ऑस्ट्रेलिया में ही अनाउंस कर देता था। लेकिन ये जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हुआ, नो फर्स्ट टाइम मेरे ज़िंदगी में कंट्रोवर्सी में मैं इन्वॉल्व था और मेरे से ज़्यादा परेशान मेरे पिताजी और माताजी थे। अरे ये क्या हो गया, you know, because उनको पता है व्हाट्स द फैक्ट एंड मेरे दिमाग में, मेरे जहन में क्या चल रहा था और क्या रीज़न है मैं रिटायरमेंट अनाउंस कर रहा हूँ, जो मैं एलेबरेटली लिखा है मेरे किताब में। तो अननेसेसरली ये कॉन्ट्रोवर्सी हुआ। मैच होने के बाद मैंने जाकर टीम होटल में सभी खिलाड़ियों से मिला था, सपोर्ट स्टाफ से मिला था और फिर धोनी के रूम में भी गया था और धोनी हंस रहे थे। धोनी हंस रहे थे कि ऐसा अक्सर होता है जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाता है लक्ष्मण भाई, आपको आदत नहीं है, तो म्यूचुअल रिस्पेक्ट है। लेकिन अभी भी लोग समझते हैं कि लक्ष्मण जो है धोनी की वजह से रिटायर हुआ, जो एकदम गलत है।
आपकी और हरभजन की दोस्ती बड़ी है, आप भज्जू से पूछिए उनकी किताब कब आ रही है और उनकी किताब का जैसे आपका 281 एंड बियॉन्ड बड़ा ऐप नेम है, इनकी किताब आएगी तो उसका नाम क्या होना चाहिए?
इनका देखिए, मैं उम्मीद करता हूँ कि भज्जी भी किताब लिखे और सभी मेरे साथ जो खेले, क्योंकि सब दिग्गज खिलाड़ी है और देखिए अनुभव जो उनको मिला है, जो नॉलेज उनके पास है, किताब के थ्रू वो शेयर कर सकते हैं। अभी कमेंट्री भी कर रहे हैं, मीडिया के थ्रू भी वो नॉलेज, वो एक्सपीरियंस इनका शेयर कर सकते हैं युवा खिलाड़ियों के लिए, युवा के लिए, यूथ के लिए, और इंस्पायर कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि भज्जी बहुत जल्दी वो किताब लिखे। नाम देखिए, काफ़ी नाम दे सकते हैं, लेकिन जज्बे के बारे में you know उस उस उसके हिसाब से रिलेटेड हो तो ज़रूर मुझे मज़ा आएगा। फायर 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 के सामने आप बोल दीजिए क्या रख सकते हैं।
नहीं, टर्बनेटर कैसा रहेगा?
नहीं, टर्मिनेटर तो इनका नाम है, पेट नेम है, लेकिन आ, Bowling with fire और spells of fire something नहीं नहीं एंग्री यंग मैन अमिताभ बच्चन
नहीं, angry young man कुछ इस तरह का। फायर है? फिर क्या होगा? वो ओल्ड मैन थे।
नाराज़ हो जाएँगे।
अब वो ओल्ड मैन हो गए ना
नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं, वो
कोई ना कोई
so something to do
यंग मैन
कभी ना कभी
with fire because एक चीज जो भज्जी के करियर में नजर आया बिल्कुल।
फायर विद फायर
और 2001 से एक अलग हरभजन सिंह हाँ अभी
आग और शोला। ये नाम ठीक है।
नहीं, ये इसमें ये पिक्चर ये पिक्चर का नाम
ये पिक्चर बना सकते हैं आप।
वो उसके राइट्स ले लेंगे।
नाम है अच्छा
फायर विद फायर वो जो कहा है ना, वो अच्छा है। क्योंकि मेरा तरीका ही वैसा था, क्योंकि वीवीएस मैं हंसमुख ज़रूर हूँ, पर मैं ग्राउंड पे बहुत बड़ा विलन था यार।
या ये बिल्कुल बिल्कुल। या या
मुझे पता था कि मुझे जीतने के लिए कुछ भी करना है और मुझे अपनी गेम पे बहुत प्राउड था। मतलब अगर मैं कुछ कर रहा हूँ ना, उसको हासिल करने के लिए मैं हर तरीके की ट्राई करूँगा, बॉल के साथ, बैट के साथ, मतलब लड़ूँगा मैं, चाहे मेरे बॉल लगे कुछ होगा, भाग के नहीं जाऊँगा।
या
तो वो वैसा क्रिकेटर था मैं।
वो जज्बा है वो जज्बा वो जुनून ना भज्जी में हमेशा नजर आया।
चलिए एक बात अच्छी आपकी किताब के ज़रिए हम आप दोनों के साथ बातचीत करने में भी कामयाब रहे क्योंकि आप दोनों को एक साथ पकड़ना बड़ा मुश्किल होता है।
या
कोलकाता 2001
देखिए भज्जी को पकड़ना मुश्किल है नामुमकिन है।
हाँ नहीं नहीं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, मुझे पकड़ लेते हैं वो, आप नहीं पकड़ में आते।
बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप दोनों को भी। अब भज्जू आप भी किताब जल्दी लिख दो अब। Thank you.